झारखंड में vidhansabha chunav से पहले झामुमो के संभावित उम्मीदवारों की लिस्ट सामने आ गई है। इस लिस्ट में कुल 32 नाम है जिनके नाम पर मुहर लग चुकी है, ऐसा मीडिया रिपोर्ट्स दावा कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं कौन-कौन सी वह 32 सीटें हैं जहां पर JMM ने अपने उम्मीदवार तय कर रखे हैं, केवल आधिकारिक घोषणा करना बाकी है। सबसे पहले वैसी सीटों की बात करते हैं जहां पर पार्टी अपने सिटिंग विधायकों को उतारने की तैयारी कर रही है। JMM में ऐसी 24 सीटें हैं जहां पर वह अपने विधायकों को रिपीट करेगी। सबसे पहले नाम आता है बरहेट का, जहां से खुद मुख्यमंत्री hemant soren एक बार फिर से चुनाव लड़ेंगे। बता दें कि बरहेट झामुमो का अभेद्य किला माना जाता है। यहां पर कभी भाजपा या कोई दूसरी पार्टी सेंध नहीं लगा पाई। इसके बाद गांडे vidhansabha सीट, जहां से सीएम सोरेन की पत्नी kalpana soren चुनाव लड़ने जा रही हैं। हाल ही में हुए उपचुनाव में उन्होंने बाजी मार ली थी। अब इस बार उनका मुकाबला भाजपा उम्मीदवार मुनिया देवी से होगा। इसके बाद एक सीट है दुमका, जहां से hemant soren के भाई बसंत सोरेन दूसरी बार चुनाव लड़ने जा रहे हैं। यहां उनका मुकाबला भाजपा के सुनील सोरेन से होगा। वहीं घाटशिला से JMM सीनियर नेता रामदास सोरेन को टिकट दे रही है, जहां उनका मुकाबला champai soren के बेटे बाबूलाल सोरेन से होगा। इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए नाम आता है डुमरी का, जहां पर पार्टी फिर से बेबी देवी को टिकट दे रही है। हालांकि यहां संभावना बन रही थी कि उनके बेटे अखिलेश महतो यानी कि राजू महतो को टिकट दिया जा सकता है, लेकिन अंतिम मुहर बेबी देवी के नाम पर लगी है। यहां बेबी देवी को दो मोर्चों पर सामना करना पड़ेगा, एक तो आजसू के उम्मीदवार से जिसका नाम अब तक सामने नहीं आया है, और दूसरा युवा नेता टाइगर जयराम महतो से। इसके बाद जो सीट है वो है नाला, जहां से vidhansabha अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो को उम्मीदवार बनाया जा रहा है। यहां उन्हें बीजेपी उम्मीदवार माधव चंद्र महतो चुनौती देंगे। इसी कड़ी में एक सीट गढ़वा है, जहां पर एक बार फिर से मिथिलेश ठाकुर को उतारा जाएगा। यहां उनका मुकाबला भाजपा के सत्येंद्र नाथ तिवारी से होगा। वहीं लातेहार से बैजनाथ राम को फिर से टिकट दिया जा रहा है, जहां उनका मुकाबला भाजपा के प्रकाश राम से होगा। इसके अलावा टुंडी से मथुरा प्रसाद महतो को JMM टिकट देगी, जहां उन्हें आजसू या भाजपा के प्रत्याशी के साथ-साथ जयराम महतो के प्रत्याशी का भी सामना करना पड़ेगा। वहीं मधुपुर से सरकार में मंत्री हफीजुल हसन को उतारा जा रहा है, जहां उन्हें भाजपा के गंगा नारायण सिंह चुनौती देंगे। इसके बाद एक सीट है गिरिडीह, जहां से पार्टी फिर से सुदिव्य कुमार सोनू को उतारने जा रही है। यहां उन्हें भाजपा के निर्भय कुमार शाहबादी से सामना करना होगा। इसके अलावा जुगसलाई से फिर से मंगल कालिंदी को उतारा जा रहा है। यहां उनका मुकाबला आजसू के रामचंद्र सहित से होगा।
लिट्टीपाड़ा से दिनेश मरांडी को टिकट मिल रही है, जहां उन्हें भाजपा के उम्मीदवार बाबूधन मुर्मू से चुनौती का सामना करना होगा। बिशुनपुर से चमरा लिंडा को उतारा जाएगा, जहां उनका सामना भाजपा के समीर उरांव से होगा। चाईबासा से दीपक बिरुआ को टिकट दी जाएगी, जहां उनका मुकाबला बीजेपी की उम्मीदवार गीता बलमुचू से होगा। मझगांव से निरल पूर्ति को उतारा जाएगा, जहां उन्हें चुनौती देंगे भाजपा उम्मीदवार बड़कुंवर गगरई। चक्रधरपुर से सुखराम उरांव को टिकट दी जाएगी, जहां उन्हें भाजपा के शशि भूषण समर चुनौती देंगे। इसके बाद है खरसावां, जहां से दशरथ गगरई को फिर से उतारा जा रहा है और उनका मुकाबला भाजपा के सोनाराम बोदरा से होगा। वहीं तमाड़ से विकास मुंडा को फिर से JMM टिकट देगी, जहां उनका सामना जेडीयू उम्मीदवार राजा पीटर से होगा। सिसई से जिग्गा सुसारन होरो को टिकट दी जाएगी, जहां उनका सामना भाजपा के प्रत्याशी डॉक्टर अरुण उरांव से होगा। गुमला से भूषण तिर्की को टिकट दी जा रही है, जहां उनका मुकाबला भाजपा के उम्मीदवार सुदर्शन भगत से होगा। हालांकि तीन सीटों मसलन बहरागोड़ा, पोटका और ईचागढ़ को लेकर संशय बरकरार है। बहरागोड़ा से फिलहाल JMM के समीर मोहंती विधायक हैं, जबकि पोटका से संजीव सरदार और ईचागढ़ से सविता महतो एमएलए हैं। पोटका से पूर्व विधायक मेनका सरदार के भाजपा से इस्तीफा देने के बाद ये माना जा रहा है कि JMM उन्हें अपने पाले में लेकर टिकट थमा सकती है। वहीं ईचागढ़ से मौजूदा विधायक सविता महतो की जगह उनकी बेटी स्नेहा महतो को चुनाव में उतारा जा सकता है। महेशपुर में भी कुछ हद तक स्टीफन मरांडी की बेटी पिंकी मरांडी को प्रत्याशी बनाए जाने की संभावना है। इन सिटिंग विधायकों के अलावा झारखंड मुक्ति मोर्चा में जिन्हें प्रत्याशी बनाया जाएगा, वैसे दस और नाम है। सबसे पहले बात करें शिकारीपाड़ा की, तो यहां पर सात बार के लगातार विधायक रहे और वर्तमान में दुमका सांसद नलिन सोरेन के बेटे आलोक सोरेन को टिकट दिया जाएगा। यहां आलोक सोरेन का सामना भाजपा के प्रत्याशी रह चुके परितोष सोरेन से होगा। इसके बाद राजमहल से एमटी राजा को JMM उतारेगी, जिनका सामना भाजपा के मौजूदा विधायक अनंत ओझा से होगा। बोरियो से JMM सीनियर नेता हेमलाल मुर्मू को टिकट देगी, जिनका सामना भाजपा के सीनियर नेता और पूर्व विधायक लोबिन हेम्ब्रम से होगा। जबकि सारठ से चुन्ना सिंह JMM के प्रत्याशी होंगे। यहां उन्हें चुनौती देंगे भाजपा के मौजूदा विधायक रणधीर सिंह। गोमिया से JMM योगेंद्र प्रसाद महतो को उम्मीदवार बनाएगी, जिनका मुकाबला आजसू विधायक लंबोदर महतो से तो होगा ही, साथ ही जेएलकेएम के प्रत्याशी से भी होने की संभावना है। वहीं चंदनक्यारी से JMM उमाकांत रजक को उतार रही है, जो एक बार फिर से भाजपा विधायक और नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी को टक्कर देंगे। जमुआ से JMM भाजपा के वर्तमान विधायक केदार हाजरा को टिकट देगी, जहां उन्हें अपने प्रतिद्वंदी और भाजपा उम्मीदवार मंजू कुमारी का सामना करना होगा। भवनाथपुर से JMM की ओर से अनंत प्रताप देव खड़े होंगे, जहां पर उनका भाजपा के भानु प्रताप शाही से टक्कर होगा। वहीं सिल्ली से अमित महतो को पार्टी उतारेगी, जहां पर उन्हें आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो का सामना करना होगा। साथ ही जेएलकेएम उम्मीदवार देवेंद्र नाथ महतो भी उन्हें चुनौती देंगे।
एक आखिरी सीट जामा को लेकर ये पूरी संभावना बन रही है कि पार्टी लुइस मरांडी को टिकट देगी। हालांकि अब तक लुइस मरांडी ने JMM ज्वाइन नहीं किया है, लेकिन इसकी संभावना पूरी है। अब जब पार्टी अपने उम्मीदवारों की आधिकारिक घोषणा करेगी तो सारी तस्वीरें साफ हो जाएंगी। वैसे इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है, ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे जरूर से लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल Loktantra19 को फेसबुक पर फॉलो और सब्सक्राइब कर लें। फिलहाल लेते हैं अलविदा, जोहार।